नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9news. अचानक से sachin pilot आज दिल्ली आ रहे हैं। सवाल यह है कि उन्हें भाई बुलाया क्यों जा रहा है? एक तरफ जहां सोनिया गांधी आग बबूला हो रही हैं तमाम विधायकों को लेकर, तो दूसरी तरफ यही आ, sachin pilot जिसपे जो है लोगों की निगाहें बनी हुई थी, इन्हें अचानक से जो है दिल्ली बुला लिया गया। पूरा मामला क्या है जब आप जानेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे और चौंक जाएंगे कि ये आखिर कांग्रेस में खेल चल क्या रहा है। जी हाँ, देखिए दरअसल जो मामला है वो यहाँ से शुरुआत होती है कि राज्यसभा चुनाव को लेकर बीजेपी और तमाम दल जो है एकदम शांति से बेफिक्र होकर बैठे हुए हैं क्योंकि वो उसके लिए तैयारी कर रही है। लेकिन जो सबसे बड़ी चुनौती है वो अपनों से ही, वो है कांग्रेस के लिए। उनके विधायकों को जो है राजस्थान में बुलाना, उन्हें डर है कहीं ना कहीं कि उनके विधायक किसी दूसरे दल को वोट कर देंगे, हालांकि उनकी अपनी मर्जी है। और इस बीच में जो है सस्पेंस फंस गया। देखिए पूरा मामला क्या है आप दर्शकों को मैं बताऊं और उसके बाद बताऊंगा कि sachin pilot को दिल्ली बुलाने की दरअसल मामला क्या है। देखिए राजस्थान राज्यसभा चुनाव को लेकर पूरे चक्रव्यूह में कांग्रेस फंस गई है। बाड़ेबंदी से sachin pilot को अचानक दिल्ली बुलाया गया, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही कहा कि अचानक से बुला लिया गया है। नाराज विधायकों की मुश्किलें भी जो है बढ़ गई हैं और उसकी वजह यही है कि सोनिया गांधी भी जो है उन पर कहर ढाती नजर आ रही हैं। sachin pilot को दिल्ली इसलिए बुलाया गया है क्योंकि उन माना जा रहा है कि उनके संपर्क में बहुत सारे उनके समर्थक और विधायक हैं, इसी वजह से कहीं और जो है सस्पेंस बढ़ न जाए। देखिए इन तमाम चीज़ों में एक बात तो समझ में और स्पष्ट रूप से समझ में आ गई कि कांग्रेस में कुछ भी हो लेकिन sachin pilot, ashok gehlot और तमाम विधायकों की वजह से कांग्रेस का बद से बदतर हाल होता जा रहा है। छोटे चुनाव हो या बड़े चुनाव हो, जब ये जिम्मेदारी ही नहीं संभाली जा रही है तो लोकसभा विधानसभा का सपना आप क्या देख रहे हैं और उससे उम्मीद ही क्या किया जाएगा। चलिए देखते हैं कि दिल्ली में आज बुलाया गया है sachin pilot को, उसके बाद क्या अपडेट्स आती हैं। हर एक अपडेट्स हम आप दर्शकों दर्शकों तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी खबरों के लिए देखते रहे SPN9news. नमस्कार।